नमस्कार MP News कास देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आस्ता शीवास्ता विसी के साथ अब ख़बरे विस्तार से करताओं से विचार विमर्ष किया। कॉंग्रेस कार्य करताओं से संगठनात्मक मुद्दों पर भी चर्चा की। पूर्ब कैबिनेट मंत्री लखन घंगोरिया ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि भाजपा के शासन में कटनी का आप एक्षा के अनुरूप विकास नहीं अन्शु मिश्रा सहित बड़ी संख्या में कॉंग्रेस कार्य करता मौजूद रहे। हमारे कांग्रेस में जिसी नहीं हमारी महला कांग्रेस की वहने हैं बहुत सक्रीता से बहुत सजक्ता से कांग्रेस के लिए लगी कम से कम यह विकी तो नहीं संख्यटन की एक प्रक्रिया होती है कांग्रेस का सदच्चता वियान गाउं चलो घर चलो बूत से लेके सेक्टर मनलम तक हर तरीके से हमारा कांग्रेस का कारकरता मुस्ताइद हो इसके लिए प्रदेश कांग्रेस कमेटिया जच्च माननी कमलनाज जी का एक व्यापक कारकम है जिसके तहर सदच्चता वियान की समीक्चा के साथ साथ और इसमें तीबरता कैसे आए इसको लेके ये बैठा के और मैं समझना हूं कि कांग्रेस का हर कारकरता बड़ी सिद्दत के साथ इस काम में जुटेगा हाली में प्रदेश सरकार में जो आजार करोण कर दे लिया है क्या शहर का विकाथ हो रहा है शिवराज सिंग जी की अभी की दो साल की सरकार और इसके पहले पंद्रा साल की सरकार में कितना विकास हुआ ये हमसे बहतर कटनी का आप जानते हों कितना विकास हुआ विकास वा सामले में भरष्टाचार की सोच कितनी है यह भी आप बहतर जानती कटनी को जिस हिसाब से माइलेज मिलना चाहिए तक क्या इस सरकार ने दिया हम तो यह कहेंगे कि महाकोचल की उपेख्षा कि यह कटनी का आपके लगा कटनी जिले से लेके जवलपुर जिले तक संभागी मुख्याला से जब एक मंत्री नहीं दिया तो इनकी प्राश्मिक्ता में यह जिले है नहीं इसलिए इनसे विकास की आप एक चाम करके से सकते यूपी का चुनाव बता देगा कि खतम कौन हो रहा है नरुत्तम मिस्रा जी को कम से कम मर्यादाओं को समझना चाहिए कि दिगवजय सिंग्जी दो बार के मुख्यमंत्री है प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अच्च चरहे समय सब का आता है अपने कद को पहचान के लोगों को बात करना चाहिए और सरकार की संजीद की करोना गाइड लाइन में कैसी रही यह आप से छुपा नहीं है चुनाव जब आते हैं तो उन जिलों में करोना नहीं रहता है उन प्रदेशों में करोना नहीं रहता है सारी चीजों की छूट होती है दूसरा बैक्ती स्वहम बच्चे सरकार नाम की चीजने के सरकार कहां थी जब लोहों को आक्सिजन की जरूरत थी जब लोहों को अस्पतालों में बैट की जरूरत थी बैड जब इंजेक्शन की जरूरत थी इंजेक्शन नहीं मिली और तो और वैक्सीन विदेश भेज़ती गई थी जब पीक उतर गया तो अपनी पीड थप्थपा रहा है धन्यवाद मोदी जी फ्री वैक्सीन के लिए किसी के घर की किसी के पिताजी की जागीर नहीं है देश का पै अपनी तुरक्ष्या लोगों ने खुद की है और हमारा भी यह आवान है कि अपनी तुरक्ष्या खुद करें सरकार नाम की कोई चीज नहीं है सरकार के भरोते पिला रहे हैं पाने का अगरे सजी तुरी आवंगार यह ओंपार अपकर लोगों चलो घर चलो अवियान के विशय पर ही यहां पर चर्चा कर दी है यूस पर प्रतम वक्ता के लूप में अपर बस्तरान पत्रकार वो अधियों पीडी चर्चा हो गई है ए रच्चा हो गया है झालो अवार अचा है यूसा यूस यूसषल प्रतम वक्ता यहां है कर दिए में नहमारी चलो फिर इस प्रतम प्रतम है